प्रम पैदा कर दे जाता, राजा बगवान का दूथ है और वो गलती नहीं कर सकता, वो जो कुछ करता है बगवान की तरफ से करता है, वो कथा कानियां खतम हुई देश में हैं, फोटो कोपी हैं, सारे के सारे परलेमेंटिरियम या मले, औरीजिनल तो देश के लोग हैं, सड विदा हिंदू, विदा मुस्लिम, विदा सिख, विदा क्रिश्चन, नो, कोशिज की है, जैसे नाम बदलती है, एक तो नाम बदलना अपने आप में बिलकुल मजाक और बहुत छोटी सोच का प्रिणाम है, इस देश के कितने लोग हैं, जो हिंदी से वाकिप नहीं है, इंग्लिस इंटरनेशनल लेंग्वेज हो गई है, बासा हैं किसी की बपोती नहीं होती, ये बिलकुल नहीं है, कि हिंदी ही होगी तब ये देश विकास करेगा, बासा का सिर्फ और मकसद एक ही होता है, कि सच्चाई को प्रेशित कर सके, किसी सच्चाई को हम किसी दूसरे को बताने के उसमें काबिल हो जाएं, इतना सा बासा का सदूप्योग där, हिंदी बढ़िया के इंगलिस बढ़िया है फ्रानी बढ़िया है ऐसा कुछ नहीं है मगर सब भासाओं का स्वागत है इस देश में नौ प्रोब्लम मगर जबरदस्ती ठोपने की कोई जूट नहीं है और सबसे बड़ा अपराद किया है पारलियमेंट ने मैं परल्यमेंट को क्यों कहा हूँ? कि इस देशमें अब वो समय नहीं है राजा आप राद नहीं करता. जब पहले राजाओं चलता था जो लोगों में भरम पेदा कर दे जाता. राजा बगवान का दूथ है और वो गलती नहीं कर सकता। यह कुछ करता है बगवान की तरफ से करता है उडे खर फवइन करता है खटम होई देश में इत वाज नॉन सैंस में दपस्ट की हिष्ट्री है तो प्रपारलिम्रिंठ जो काम करती деле यह लोगों के परतिनिधी है लोगों के परतिनिधी अगर काम ना करें जो देश चाहता है तो यानि आपके औरीजिनल तो आप हैं, फोटो कोपी हैं, सारे के सारे पारलेमेंटिरियम या MLA, औरीजिनल तो देश के लोग हैं, 140 करोड, उन्हीं की फोटो कोपी है वो, वो फोटो कोपियां सही काम कर पाएं, या डिबेट कर पाएं, उनसे पूछने का ड्यूटी भी ब कानून बनाये थे, उसके बाद 75 साल में सुप्रीम कोट ने, हाई कोट ने बहुत बदलाव किये हैं, और नए टेकनोलोजी के साथ भी, काफी सुप्रीम कोट की गाइडलाइन्स की वज़े से भी बहुत चीज़े शुरू हो गई इस देश में, और होनी भी चीएं, उसमें कोई बुराई नहीं हैं, उससे कोई मना नहीं करता, मगर आपने सडक बनाई पांच और नाम बदल दिये पिचानून के, ऐसा ही हुआ है, 95 परसेंट वही कानून है, जिसको एक कानून कहते हैं, उसके बाद तो इस देश के लोगों ने योगदान दिया, वकीलों ने योग दिया, कोट ने योगदान दिया, उन्हें प्रिवर्तन हुए उन कानूनों में, उन कानूनों के इसाफ़ जो नाम रख लिया अपना, ये चोरी है, UGC की बाहसा में और अकैडमिया की बाहसा में चोरी है, प्लेजरिजम है, जो दूसरे का माल, दूसरे के कथा कहानी लेके निचे अपना नाम लिख दे, राइटर में हूँ, तो ऐसे लोगों को सजा मिलती है, तो पारलियमेंट के लोगों ने ये चोरी की है, और गलत किया है, और नाम बदल के, उनका सेक्शन बदल के, जो अपराद किया है, आप ही अपने घर के रोज कमरों के नंबर बदल दो, आपका बच्चा सोता एक नंबर कमरे में, आज उसको तीन नंबर कर दो, तो बच्चे को को आज तू तू तीन नंबर में सोजा, बोला तीन नंबर तो ये था, मैं तो इसी में सोता था, ये तीन नंबर कैसे हो गए तो एक नंबर था, तो ये नोंसेंस इस तरह की करने की जूत नहीं थी, ये किसे ने सला दी और किस वज़े से ये कियागा, ये कोई bankrupt mind ही काम ये कर सकता है, देश के लोग या बुदी जी भी लोग, समझदार लोग ऐसा काम ही नहीं कर सकते हैं, इसलिए इस पे बहुत परसंचीन हैं, और पुलिस को काफी पावर इसमें मिल गई है पुलिस से तो पहले दुखी हैं लोग, दिल्ली में भी आप पड़े लिखे आदमी, आप भी जो पतरकार लोग हैं, अकेले की हिम्मत नहीं आप लोगों कभी, कभी ठाने में जब आपका खुद का मामला हो, अकेले चले जब आप भी सोचते हैं, दो चार साती मिल जाएं, और साती नहीं मिल जाएं, कोई वकीली मिल जाएं काले कोट वाला, तब लोगों में हिम्मत आती है, तो बाकी देश का सूची आप क्या हो रहा है, इस देश में पतरकार जेल में जाता है, काफी कुछ अच्छा काम करी सुप्रीम कोट, नो प्रोब्लम, मगर जितना तीवर लगती से होना चाहिए, we have problem with the Supreme Court and High Courts of this country, अरे भई, दो आदमी बदमासी करें, दो अंग खराब हो जाएं, परलियमेंट भी नारे लगाती रहें, किसी के भी, XYZ के, एक आदमी बोलता है, तो उस पार्टी के लोग नारे लगाते हैं, दूसरा बोलता है, तो दूसरे पार में कोई opposition और position का जीकर नहीं है, ये सारी की सारी खुरापात, politician ने की है, इसको खतम करने के जूदर बहुत दे समय खतम हो चुका है, लोग अलफ़ाबेटिकली बेढ़ते हैं, पारलियमेंट में, क्योंकि because we all are representative of the people, और हमारा एक house है, सदन का एक नेता प्रेमिस्ट के अगस्ता, और प्रेमिस्टर राष्ट्रपदी फलाने इनको बदलते हैं, इनको अगर demolish करना तो राष्ट्रपदी बहुन को कर दो भाई, यहां तो कोई अंग्रेज रहते थे, लाल के लिए को कर दो, यह तो अंग्रेज रहते थे, महां तो चड़ जड़ के बासन देना चाते हो, आप लोग हिस्ट्री क्रियेट करना चाते हो, हिस्ट्री ऐसे क्रियेट नहीं होती, हिस्ट्री मानुता से क्रियेट होती है, यह जो इस तरह की नॉंसेंस देश में चल रही है, और इसमें पारलेमेंट के वो सारे लोग दोसियों, उनकी कांसिच्वेंसी के लोग है देश में तो इस तरह से हाथ कड़े करके किया हुआ कानून और अब परल्यमेंट के सामने है सुप्रीम कोड के सुप्रीम कोड को मुझे जो लगता है जैने ड्लोकेट इसमें स्टे भी करना चीए इसमें बार अपने लोग अपना मुझा अपने जानकार लोग थो नहीं को फाइश्टारों में अच्छी जगा बुलाते रहे पार्टियां करते रहे डिसकसन डिवेट हो गया वही हो गया जो आम आदमी है इस देश का जो स्टेक होल्टर है उसको तो शामिल ही नहीं किया गया ऐसा देश में डेमोक्रेसी में नहीं कंच चल सकता है यह काम हुआ यह इसका काम होका है इसलिए यह इसटरह का काम होना इसलिए बिन गोशन के अमरजन्सी एक तरह से देश में यह इसके के लिए खतर नाख है और हम 140 क्रोड दोगों को सब को समझना होगा वीदा पीपल में ना तो ये है वीदा हिंदू, वीदा मुसलिम वीदा सिख, वीदा क्रिश्चन ना ये है वीदा ब्राह्मन वीदा छत्री, वीदा फलाना, वीदा डिकडा ऐसा कुछ नहीं है सब को दफन कर चुका है देश, जब से देश आजाद हुआ इस मावले पर क्या आपको कानून जाई बेड़ रहे हैं हाँ, इसमें अब करेंग पर्शन उतरकाबाद में कर लेते हैं हाँ, तो इसलिए हाँ, तो ये तीनो कानून हम चाहते हैं कम किसें, कम बॉल सुप्रीम कोट के पाले में है सुप्रीम कोट इनके स्टे भी करेगी और इनको वापिस बेजने का काम करेगी ताकि इस देश में डेमोक्रेसी जिन्दा रह पाई डेमोक्रेटिक वेल्यू democratic value और constitutional morality जिन्दा रह पाए और इसमें आप सब की भागेदारी देश के सभी लोगों की भागेदारी क्योंकि जब तीनों अंग फेल हो जाएं सुप्रीम कोट भी अगर फेल हो जाएं तो people of this country are more supreme than the Supreme Court of India people of this country are more supreme than the parliament of this country people of this country are more powerful and great than the premonition CM of the states of this country ये ध्यानक ने जूते देश के लोगों को आप ही है जो कुछ है थेंक्यू